यानि की Lakes of India तो वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपको बता देता हूँ कि आज की इस वीडियो में हम क्या क्या कवर करेंगे तो सबसे पहले हम देखेंगे कि जील किसे कहते हैं उसके बाद जीलों के परकार यानि की जीलें कितनी परकार की होती हैं उसके बाद हम देखेंगे सबी राजियों के महत पूरण जीलें तो सबी राजियों की हम जितने भी राजियों में जीलें हैं जो एकजा में पूछे जाती हैं उन्हें कवर करेंगे और उसके बाद हम कुछ महत पूरण तर्थे देखेंगे कि कोंसी सबसे बड़ी मेठे पानी की जील है कोंसी खारे पानी की सबसे बड़ी जील है यह सब हम महतोपूरण तर्थ्यों में देखेंगे और लास्ट में जो फिर प्रिवियस यह के क्वेशन है उन्हें कवर करेंगे तो चलिए बिना देरी किये हुए वीडियो को शुरू करते हैं तो चलिए वीडियो की शुरुवात करते हैं और सबसे पहले देखते हैं कि जील किसे कहते हैं तो जील जलका वहस थिर भाग है जो चारों तरब से भूमी से गिरा होता है और जील की दूसरी विशेष्टा उसका स्थाय तो है मतलब कि जील में नदी की तरह परवा नहीं होता धारा नहीं होती जैसे नदी होती है, वो उपर परवतों से नीचे मेदानी भागों में बहती है तो उसमें धारा होती है पर जील क्या है? वो एक गड़े में बड़े से विस्तीत गड़े में पानी भरा होता है, तो उसमें धारा नहीं होती, स्थाय तो होता है, यह इसकी दूसरी विशेस्ता है और यह पानी चारों तरफ से भूमी से घीरा होता है, तो उसे को जील कहते हैं तो जील की definition हमने समझ ली, अब हम देखते हैं कि जील कितने परकार की होती है, जीलों के परकार, तो सबसे पहला है मीठे पानी की जील, जिसे इंगलिश में कहते हैं fresh water lakes, तो मीठे पानी की जील क्या होती है, मीठे पानी की जील का मतलब यह नहीं है, कि उसमें चीनी घुली ह मीठे पानी की जील का मतलब यह है कि वह पानी पीने लायक है, मतलब कि फ्रेश वाटर है, जैसे बारिश का पानी कठा हो जाए तो उसी को मीठे पानी की जील कहते हैं, जिसे हम पी सकते हैं. उसे अगले अपरकार है खारे पानी की जील जिसे इंगलिश में कहते हैं salt water lakes तो खारे पानी की जील जैसे कि इसके नाम से ही किलिए रहा है कि ये लवनिय जील है मतलब जिसमें नमक की मातरा जादा होती है उसे खारे पानी की जील कहते है जैसे समुद्र का पानी खा रहा होता है उसी परकार इस जील का पानी भी खा रहा होता है तीसरी जील है हिम नद्य जील जिसे इंगलिश में कहते हैं Glacial Lakes मतलब कि जो Glacier द्वारा बनती है जब Glacier पिखलते हैं और उनकी वज़य से जो पानी होता है एक जगा विस्तरित घड़े में आगर भर जाता है जम्मा हो जाता है उसी को हिम नद्य जील कहा जाता है यह सब तो असान है इसलिए मैं आपको सिधा बता रहा हूं तो हिम नद्य जील के बाद है क्रित्रिम जीलें क्रित्रिम जीलें जिनें इंग्लिश में कहते हैं Artificial Lakes तो जो ज़्यादा तर जीलें होती हैं वो Natural होती हैं प्रकर्तिक होती हैं प्रकर्ति द्वारा बनाईगे पर जो क्रित्रिम जीलें होती हैं जे मानो द्वारा निर्मित होती हैं मतलब मानव द्वारा खुदाई करके यह जीले बनाई जाती हैं इसलिए ने कृत्रिम जीले कहते हैं और आके तीन जीले हैं यह हम थोड़ा रिस्तार में पढ़ेंगे क्योंकि यह ज्यादा छैंसा इंग्लीच में कहते हैं क्रेटरल जैक सबसे पहले देखते हैं ज्वाला मुके जीले क्या होती हैं जिस Make एक यह जोखर मोगता है उपर वाला भाग होता है इसका मुः होता है जांसे लावा निकलता है उसी को क्रेटर कहते हैं तो तो क्या होता है, इसके crater में पानी भर जाता है, पानी भर जाता है, जमा हो जाता है, तो इसे को हम crater lakes कह देते हैं, और कई बार क्या होता है, कि जो आला मुखी जब विसखोट होता है, तो उसके कारण कई जगा पर धरती धस जाती है, और crater बन जाते हैं बड़े बड़े, और उनमें भी जब पानी भर जाता है तो उसको भी जौला मुक्य जीले कहते हैं और जो जौला मुक्य के ऊपर जो ये क्रेटर है इसमें भी जब पानी भर जाता है तो उसे भी क्रेटर लेक्स और जौला मुक्य जीले कहते हैं तो उसके बाद हम देखते हैं गोखुर जीले और इन्हें मैं आपको image के साहता से बताता हूं तो गोखुर जील और लैगुन जील ये मैं आपको example से समझाता हूं क्योंकि ये दोनों imported है और आगे इनका जिकर होगा इसलिए आप यही पर समझ लीजिए तो सबसे पहले देखते हैं गोखुर जील तो इसे गोखुर जील क्यों तो ये गोखुर जील बनती कैसे है ये मैं आपको समझाता हूं तो जैसा कि आपको पता होगा कि जो नदियां होती है वो उचाई से यानि कि परवत और पहाड़ों से निकलती है और मेंदानी भागों की और बहती होई जाती है तो जब नदियां उपर से निकलती है तो ऐस से नदी बेहती हुई आ रही है आगे देख रहे हैं कुछ जमीन का भाग उचा है तो नदी क्या करती है मुड़ जाती है मुड़ कर फिर ऐसे पहे रही है पर क्या होता है जो आप यह एरिया देख रहे है नदी यहाँ पर भी चोड़ पहुचाती रहती है और कुछ सालों बाद क्या होता है नदीयां इसको सिधा काट देती है और सिधा बहने लगती है पहले ऐसे मुड़कर बह रही है न पर कुछ सालों बाद क्या होगा यह जो हिस्सा है न यह कट जाएगा नदियां यहाँ पर चोड़ पहुचाती रहती है, और कटकर सीधा बेहने लगेंगी, जिस कारण क्या होगा, यहाँ पूरा हिस्सा कट जाएगा, नदि अब सीधा फ्लो कर रही है, और यहां पर पानी जमा हो गया, तो मैंने आपको पीछे बताया, कि जिल क्या है, जहां पर स्थाई तो हो, मतलब उसमें धारा नहीं होगी, पहले इसमें धारा थी, नदी के साथ बैह रही थी, अब क्या हुआ, नदी सीधा बैहने लगी, जिसका रण ये वाला पूरा अरिया कट गया, तो इसी को कहेंगे गोखुर जील, जो नदी से अलग हो जाए, और जिसकी शेव गोखुर जैसे हो, उसी को गोखुर जील कहते हैं, तो आशा करता हूँ, आपको गोखुर जील समझ आई होगी, अब देखते हैं लेगुन जील, तो गोखुर जील के बाद, अब देखते हैं लेगुन जील, लेगुन जील हमेशा समुदर के तटपर देखने को मिलती है, क उसमें पानी भर देती हैं क्योंकि खड़ा है बड़ा बड़ा तो उसमें पानी भर देती हैं और उसके किनारों पर भी कचड़े को जमा कर देती हैं मतलब कि समुद्र के अंदर जो कचड़ा है मिट्टी है अवसाद है उसको जमा कर देती हैं किनारों पर और उपर लहरें प पर इसी को लगुन जीले कहते हैं आशा करता हूं आपको समझ आया होगा अब हम एक एक करके जो राजियों में परमुक जीले हैं उन्हें देखते हैं तो अब हम एक एक करके सभी राजियों की परमुक जीलें देखते हैं तो सबसे पहले देखते हैं जम्मू कश्मीर की परम नागिन जील तो आप एक चीज़ गोर करिएगा जितनी भी जीले हैं सभी के पीछे नाग और नागिन लगा हुआ हैं तो जितनी भी नाग नागिन वाली जीले हैं ये सभी कहां पर हैं तो ये जम्मू कश्मीर में हैं जब भी किसी जीलिक के पीछे नाग या नागिन लगा ह तो आप समझ जाएए वो जील जम्मू कश्मीर में ही है तो जब नाग नागिन वाली जील है जम्मू कश्मीर में उसके बाद है विश नशर जील तो इसको आप कैसे याद करेंगे विश नशर को आप विश इससे याद करेंगे जैसे विश है ना तो इसको विश पढ़ेंग जहाँ पर इतनी नाग नागी रहते हैं आगर वहाँ पर कोई मनुष्य रहता है तो बलवान होना चाहिए, मानस में बल होना चाहिए तो इससे आप ऐसे रिलेट करके पढ़ सकते हैं यह याद करने का एक तरीका है जिससे आप याद कर सकते हैं यह पर नाग नागीन के बिज एक बलवान मनुष्य ही रहता है तो जिस मानस में बल है, वह यहाँ रह सकता है तो मानस बलजील भी जम्मू कश्मीर में है उसके बाद है डल जील और वूलर जील यह तो मोष्ट इंपोर्ड़ है और आपको पता भी होगा क्योंकि बहुत बार यह अपने सुना होगा डल जील के बारे में वूलर जील के बारे में यह भी जम्मू कश्मीज में ही है तो जो डल जील है इसे श्री नगर का गहना कहते हैं क्योंकि ये श्री नगर में है और बहुती खूबसूरा जील है यहाँ पर फिल्मों की शूटिंग भी होती है इसे श्री नगर का गहना कहा जाता है और जो वूलर जील है ये भारत में सबसे बड़ी मीठे पानी की जील है लाश में मैं आपको वीडियो के मैं तो पूरान तथ्य में बताऊंगा कि कौन से मीठे पानी की जील है खारे पानी की जील है पर साथ साथ अभी भी आप पढ़ते रहे हैं लास में रिवीजन हो जाएगी तो वूलर जील भारत में सबसे बड़ी मीठे पानी की जील हैं तो जम्मू कश्मीर के बाद अब हम देखते हैं उत्राखंड तो जैसे कि जितनी भी नाग नागिन वाली जीले हैं ये सभी जम्मू कश्मीर में हैं उसी परकार जितनी भी ताल वाली जीले हैं जिन जीलों के पीछे ताल लगा है वो सभी उत्राखंड में हैं जैसे नैनी त बटतoral जील, राकसताल जील, माला ताल जील, देव ताल जील, नोकशिया ताल जील और खुरपा ताल जील। ये जिन जीलों के पीछे ताल लगा है 90 पतिशा जीलें उत्रा खंड में हैं। बाकी 3 ऐसे जीलें, जो उत्रा खंड में नहीं हैं। कहा है उत्म थो हम अब ही आगे बताऊंगा मैं आपको वो आप याद रखना उनको आप याद रक लेना ये तीन जीले नहीं हैं बाकि जितनी बची-जीले आएंगी व News वी उत्राखंड में हैं तो एक बचा-उन्द्र है जिसे कंकाल जील केते हैं इसे रहसमाई जील Türkiye और जितनी भी ताल वाली जीले हैं, वो तो उत्राखंड में है ही हूँ, तो उत्राखंड के बाद अब हम देखते हैं हिमाचल पदेश और उत्तरपदेश, तो मैंने वहाँ पर आपको बताया कि जितनी भी ताल वाली जीले हैं, सभी उत्राखंड में हैं, और वहाँ पर मैं आपको यह तीन जीलेगं फता होगी यह कहां पर हैं तो वाकी की पफैरी जीलें वह सभी पुत्राखंड मे पिरि यर्म उसे पर CJ तो दोर चन्दरताल देश में हैं में है तो सूरत ताल झील और चंद्रताल झील इसके बाद एक और याद रख लेना है यह रामगरताल तो इसको तो और असानी से आधाप रख लेंगे कैसे रामगरताल है न यह तो इसमें है राम तो भगवानश्री guidanceambre का था योध्या में हुआ था योध्या कहां पर है तो उत्तर पदेश में है तो इसके अगला राज है सिक्किम सिक्किम में आपको एक ही जील याद रखनी है यह है चुलामु जिल बहुत बार एकजामें पूचा गया है चोलामू जील के बारे में इसलिए याद रखेगा क्यों पूछा जाता है एक्जाम में बार-बार क्योंकि जो चोलामू जील है यह भारत में सबसे अधिक उचाई परस्थित है सबसे अधिक उचाई परस्थित है मतलब कि भारत की सबसे उची जील कौन सी है तो यह है चुलामू जील इसलिए यह एक्जाम में बार-बार पूछा जाता है याद रखेगा तो सिक्किम के बाद देखते हैं मनीपूर तो मनीपूर में भी एक ही जील है जो याद रखनी है यह है लोक्टक जील कौन सी? लोक्टक जील और यह पूरवत्तर भारत में मीठे पानी की सबसे बड़ी जील है मतलब कि पूरे नौर्थ एस्ट में पूरे पुर्वत्तर भारत में ये मीठे पाने की सबसे बड़ी जील है और इस जील में केबूल लाम जाओ नाम का तेरता हुआ दुनिया का एक मात्र राष्ट्रे पार्क है इसलिए ये जील काफी इंपोर्डर है क्योंकि दुनिया का एक मात्र तेरता हुआ केबूल लाम ज आए हुए हैं और यहीं पर है कैबूल लाम जाओ नाम का तैरता हुआ राष्ट्रे पार्क इसे आप याद कैसे रखेंगे तो देखी रहे हैं कि अपने आप में एक अजूबा है मतलब दुनिया का एकमात राष्ट्रे पार्क है तो लोग क्या करते हैं मनी देकर मतलब कि पै फिल्था करें पैसा खर्चा कर रही है इस पार्क को देखने थे लिए इसको अब ऐसे याद रख सकते हैं तो अगला राजय देखते हैं राजस्थान में कौन-कौन से जहील है आप जहीं review समन्दिजील सब्सक्रानुदृत प्रaran कर दो आपको पता है वह ड़ायुको आपनी यादत होती थी यादत रख सकते हैं। तो इसलिए मतलब कि जो राजा होते थे उनको फते प्राइब मतल्स फते चाहते थे फते सागर्ऀल्ड भी इसलिए ते 1 जुच्त अलगायों ये तो इतिनी मैं मैंत पूरण है यूग अबने सुनेঈ होगा स्कोर्ण जिल के बारे में ये राजस्तान में है और दूसरी है सामबर जिल ये भी राजस्तान में है तो सामबर जिल जो है ये भारत की खारे पाने की सबसे बड़ी और साथ में याद रखेगा अंतरस्थलिय याना कि इनलैंड लेक है सबसे बड़ी अंतरस्थलिय जिल है खारे पाने कई बार एक्जामें पूछी गई है क्योंकि यह आए दिन यूज में रहती है इसलिए बार-बार एक्जामेनर पूछता है कि लोनार जिल कहां पर है तो यह है महराश्ट में तो लोनार जिल को आप कैसे याद रख पाएंगे तो आप लोनार को लोनावला से रिलेट करेंगे तो आपने लोनावला सुनाओगा ना, फिल्मों में भी देखाओगा, और लोग यहाँ पर घूमने जाते हैं, तो लोनार को आप रिलेट करेंगे लोनावला से, कि लोनावला कहाँ पर है, महराष्ट में है, उससे पर का लोनार जिल कहाँ पर है, तो वो भी महराष्ट में है लोनार जिल महराज के बुल्धाना जिले में स्थित एक खारे पानी की जिल है तो एक ये खारे पानी की जिल है इसका निर्मान एक उलका पिंड के पृत्वी से टकराने के कारण हुआ था इसलिए अपने आप में ये भी एक अधभूत है कि उल्का पिंड के पृत्वी से टकर आने की कारण यहाँ पर एक क्रेटर बना जिसमें पानी भर गया तो उसी को लोनार जिल कहते हैं इसलिए अपने आप में इंपोर्ट है और इसमें खारा पानी पाये जाता है जबकि यह समुद्र के तड़ पर नहीं है तब भी इसमें खारा पानी पाये जाता है इसलिए यह और इंपोर्ट बन जाती है तो यह रखेगा लोनार जिल कहां पर है महराश्ट में लोनावला कहां पर है महराश्ट में उसी से आप रिलेड करेंगे तो महराश्ट के बार देखते हैं केरल तो केरल में आपको तीन जिले याल रखनी है एक है परियार जिल दूसरी है अश्टमुदी जिल और तीसरी है वेमनार जिल तो जो पेरियार जील है इसको आप ऐसे याद रख सकते हैं क्योंकि जो पेरियार नदी है, पेरियार नेशनल पार्क है ये सब भी केरल में ही है तो उसी से प्रकार जो पेरियार जील है ये भी केरल में ही है और अश्टमुदी जील भी केरल में ही है सबसे जादा important है वेमराड जील यह exam में पूछी जाती है कि वेमराड जील कहाँ पर है तो यह भी केरल में है यह पूछी क्यों जाती है क्योंकि जो वेमराड जील है यह केरल की सबसे बड़ी और देश की सबसे लंबी जील है लंबी मतलब की लंबाई में इस परकार आप देख रहें न यह लंबी जील है तो यह देश की सबसे लंबी जील है मतलब कि हमारे भारत की सबसे लंबी जील है इसलिए यह पूचा जाता है कि वेमबनार जील भारत की सबसे लंबी जील है और यह केरल की सबसे बड़ी जील है तो केरल के बाद देखते हैं आंदरपदेश, तो आंदरपदेश में हमें दो याद रखना है, एक है कोलेरू जिल और दूसरी है पुलिकट जिल, कौन कौन सी कोलेरू जिल और पुलिकट जिल, तो जो पुलिकट जिल है ये इंपोर्ट है, मैं आपको साथ साथ बता रहा हू यह मैंने आपको वीडियो को शुरुवात में ही बता दिया था और इसका 84 पतिशत भाग मतलब कि जो पुलिकट जील है इसका 84 पतिशत भाग आंद्रपदेश में है और बाकी जो 16 पतिशत भाग है यह तमिल नाडू में पड़ता है तो ज्यादा तर जब एक्जाम में क्वे और आंद्रपदेश में है और 16 पतिशत भाग तमिल नाडू में पड़ता है पर ज्यादा तर जब भी एक्जाम में आता है तो आंद्रपदेश ही ओप्सन में आता है ठीक है तो आंद्रपदेश और तमिल नाडू दोनों जगा और यह जिल 23 धवन उपगरह प्रक्षिपन केंद्र के पास थीत है मतलब जहांसे इस रोग आपने रोकेळ लॉंच करता है यह उसी के बाद हम कुछ महत्वपूरां तत्य देखेंगे तो उडिसा की जील है चिलका जील मौश्ण इंपोर्डर कई बार एक्जाम में पूछा गया है चिलका जील क्योंकि चिलका जील भारत की सबसे बड़ी लेगून जील है तो भारत की सबसे बड़ी लेगून जील है चिलका जी तटिये मतलब यह समुद्र के तड़पर है ना इसलिए इसे सबसे बड़ी तटिये जील है और यह भारत की सबसे बड़ी खारे पानी की जील है जब अंतर स्थल यह खारे पानी की जील की बात हो तो संबर जील थी वह राजस्थान में थी हमने पढ़ा था पर जो सबसे बड मीठे पानी की सबसे बड़ी जील कौन सी है तो है वोलर जील हमने पीछे पढ़ा जम्मू कश्मीर में है यह भारत की मीठे पानी की सबसे बड़ी जील है और दूसरा है भारत की खारे पानी की सबसे बड़ी जील कौन सी है चिलका जील और खारे पानी की तटिय जील सबसे ब पानी की अंतास थालिय जील है सबसे बड़ी अंतास थालिय जील है और तीसरा है कि भारत की सबसे बड़ी लेगून जील तो लेगून जील पूछा जाए तो वह चिलका जील दूसरे नमर पे कौन सी है तो वह पुलिकट जील उसके बाद है कि भारत की सबसे लंबी जील कौन लंबी वेमनाड है और उची चोलामु जील है और लास्ट में है कि भारत की सबसे बड़ी कृत्रिम जील कों से है मतलब कि artificial leg जो मानो निर्मित हो जो प्राकर्तिक ना हो तो हो है गोविंद बल्लव पंत सागर यह भारत की सबसे बड़ी कृत्रिम जील है यह एक्जाम में बह होते हैं तो अब हमने theory complete कर ली अब हम देखते हैं previous year के question कि हमारे previous year के प्रशन कितने सई होते हैं तो सबसे पहला प्रशन है कि भारत की सबसे बड़ी मीठे जल की जील निमन लिखित में से कौन सी है तो बताइए कि भारत की सबसे बड़ी मीठे जल की जील कौन सी है तो यह गता है वोलर जील आमने पिछे पड़ा जम्रों काष्मीर में है यह भारत की सबसे बड़ी मीठे पानी की जील हैं दूसरा प्रशन है कि उत्तर पूर्वी भारत की सबसे बड़ी जील लोग्टक किस राजमist में स्तीत है तो बताए कि जो लोकटक जील है यह किस राजमस्तित है तो मैंने आपको बता था कि लोग मनी देकर जील को देखने जाते हैं क्योंकि वहाँ पर कैबुल लाम जाओ नाम का एक तेरता हुआ नेशनल पार्क है तो मनी देकर मलकी मनी पूर तो इसका सही जवाब होगा option B मनी पूर अगला question ह है तो देखिए कितना असान प्रशन आया था SSC में 2011 में कि लोकटक क्या है नदी है घाटी है जील है या परवतमाला है तो इसका सही जवाब क्या होगा जील यह 2011 में SSC ने पूछा था कि लोकटक क्या है तो अगला question है कि परसिद लेगून जील चिलका किस राजमस्तित है आपको यह बताना है कि जो चिलका जील है यह किस राजमस्तित है तो आपको पता है यह कहां पर स्थीत है तो यह उड़ीसा में स्थीत है यह लेगून जील है उसके पाद अगला question है कि विश्वप्रसिद खारे जल की जील सांभर तो सांभर जो जील है यह किस राजमस्तित है लोनावला कहां पर है तो महराष्ट में है तो लोनार जिल कहां पर है महराष्ट में है इससे आप याद रख पाएंगे मैंने आपको ट्रीक बताई थी ना कि लोनावला से आप लोनार को रिलेट करेंगे तो लोनार जिल कहां पर है महाराष्ट में तो अगला प्रेशन है कि भारत की सबसे बड़ी लेगून जिल निम्न में से कौन सी है तो अब आपको बताना है कि भारत की सबसे बड़ी लेगून जिल कौन सी है यह कौन सी है यह चिलका जिल चिलका लेगून यह भारत की सबसे बड़ी लेगून जील है अगला प्रेशन है कि भारत की सबसे लंबी जील कौन सी है तो मैंने आपको बताया था कि केरल में हैं भारत की सबसे लंबी जील कौन सी थी वेंबनाड जील उसे वेंबनाड लेगून भी कहते हैं क्योंकि समुदर के तटपर है पुल लाम जाओ ये किस राज में स्थित है तो मैंने आपको बताया था ना कि लोग मनी देकर ऐसे चीज़ को देखने जाएंगे कि दुनिया का एक मात्र ऐसा पार्क है जो तैर रहा है तो मनी पूर इसका सही जवाब होगा तो अगला प्रशन है सूची एक को सूची दो से सुमेलित कीजिए सूची एक में है जीले इस तरफ जीलने दी हुई है और इस तरफ राजे दी हुए है मतलब कि जीलों को उनके राजे से मिलाना है तो सबसे पहले देखते हैं कि हमें कौन-कौन से पता है तो सबसे पहले लो जील के राजिस से सुमेलित की गई है अगला प्रशन है कि निमन में से कौन सा युग में सुमेलित नहीं है तो आपको यह बताना है कि इसमें से कौन सा गलत है तो सांभा जील यह तो राजसान में है लोनार यह मद्य परदेश में नहीं है बताए कहां पर लोनार तो यह महरा नागिन कहाँ पर है? मैंने आपको बताया था तो जम्मू कश्मीर, SSE में पूछा गया था question ये, तो नागिन जील कहाँ पर है? जम्मू कश्मीर में हैं. तो आज की ये वीडियो यही पर खतम होती है, कैसी लगी ये वीडियो? कॉमेंट सेक्षन में जरूर बताना, धन्यव अरहिगते था रज़ियो येत है तो ये वीडियो युमार्ण में मैंुठाइ तो ये ये रखवा है?